Hello everyone, very very warm welcome our cooking blog. तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ उड़द की ड्राई वाली जो दाल होती है वो देखने में तो ये बहुत ही सिंपल और आसान सी लगेगी कि ये बहुत आसान तरीके से बन जाती है, लेकिन इसका मेज़रमेंट जो पानी होता है वो बहुत ही ध्यान से करना पड़ता है। अगर एक कटोरी दाल लेनी है तो पानी उसी के हिसाब से लेना पड़ेगा। तो मैं आपको बताती हूँ मैंने कैसे बनाई थी। और यहाँ पर मैंने अभी जस्ट दाल निकाली है और इसको करेक्ट मेज़रमेंट करके डालना है मुझे। और इनको मैंने वॉश किया था टैप वाटर के साथ और बाद में फिर मैंने फ़िल्टर वाटर भी यूज़ किया था, क्योंकि जो हमारा टैप वाटर होता है वो टैंक से आता है। जो टैंक होता है वो आपको पता है कि वहाँ पे पानी पड़ा रहता है। वैसे तो डेली चेंज करते हैं, डेली भर जाता है, लेकिन फिर भी होता है ना कि टैंक का वाटर पीने लायक नहीं होता। तो हम लोग जो पीने वाला पानी होता है वही मैं कुकिंग के लिए यूज़ करती हूँ। मतलब कुछ भी कोई चीज़ करनी है तो वही मैं फ़िल्टर का पानी ही यूज़ करती हूँ, टैप वाटर नहीं यूज़ करती। टैप वाटर से सिर्फ मैं वॉश करती हूँ। तो दाल वगैरह मैं वॉश करूँगी टैप वाटर के साथ, उसके बाद फिर मैं वॉश करूँगी उसको हमारे फ़िल्टर वाटर के साथ। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने अभी जस्ट वीडियो वो वाला कट कर दिया जो मैंने टैप के वाटर के साथ धोया था। यहाँ पर मैंने फ़िल्टर के वाटर के साथ धोना स्टार्ट किया है। तो मैंने एक कटोरी ली थी भर के दाल की, और गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही थी ना कि फिर मुझे कूलर ऑन करना पड़ा था, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग आने लगी थी। तो मैंने कूलर वगैरह ऑन किया और फिर मेरा बाकी का काम हो गया था और फिर मैं दाल लगी थी बनाने। तो मुझे लगा चलो आज आप सभी के साथ मेरा ये जो स्पेशल वाली दाल होती है हमारे घर में, ये मैं बहुत कम बनाती हूँ, लेकिन जब भी बनाती हूँ मैं बहुत ही ध्यान से बनाती हूँ। यहाँ पर दाल देख लीजिए, बिल्कुल भी इसमें पानी की बूंद नहीं है, क्योंकि पानी बहुत ही ध्यान से मेज़रमेंट करके डालना पड़ता है। हमने ली थी दाल की कटोरी एक और पानी की कटोरी लेनी है वन एंड हाफ कटोरी। और फुल फुल फ्लेम पर मैंने एक बिसल लगाई थी और एक बिसल आने के बाद twenty second to thirty second रुकी थी। उसके बाद मैंने इसका स्टीम खुद निकाल दिया था। और यहाँ पर मैंने डाला है हल्दी, नमक और थोड़ा सा तेल, ताकि हमारी जो दाल है बिल्कुल भी चिपके ना। वैसे तो वैसे भी नहीं चिपकती, फिर भी अगर तेल डाल देंगे तो और भी ज़्यादा अच्छी बनेगी। और यहाँ पर मैंने जो भी मसाले डालती हूँ बहुत ही सिंपल जो रेगुलर मसाले होती हैं वही है। ये कड़ी लीव है, जिंजर है और ग्रीन चिली है। सबसे ज़्यादा मुझे फ्लेवर यही अच्छा लगता है। काफ़ी सारे लोग ना इसमें जीरा वगैरह भी डाल देते हैं और प्याज वगैरह भी डालते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली अदरक, मिर्च और कड़ी लीफ ही इस दाल में अच्छा लगता है। अगर आपने ट्राई नहीं किया तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना इस तरीके से। तो यहाँ पर मैं सब कर लूँगी, बाद में अगर और चाहिए होगा तो मैं ऊपर से डालूँगी। वैसे तो मैं जितना डालूँगी वो करेक्ट ही है, मैंने छोटा छोटा चॉप करके इसमें डाल देना, फिर मैं चॉपिंग कर लूँगी और फिर तड़के के लिए वो रेडी हो जाएगा। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कोई रेसिपी चाहिए हो तो मैं जिस तरीके से बनाती हूँ उसी तरीके से मैं आप सभी के साथ शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं आ गई हूँ किचन में और डाल दिया है मैंने पैन के अंदर तेल और यहाँ पर देखिए हमारी दाल बन चुकी है। बस इतना याद रखना है, एक बिसल आने के बाद ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड के लिए रुकना है। उसके बाद इसको स्टीम ओपन कर लेनी है और चेक कर लेनी है कि दाल बन गई है कि नहीं बनी। तो हमारी दाल करेक्ट बन गई है। बस थोड़ा सा मुझे गीली लग रही थी तो मुझे लगा चलो एक दो मिनट के लिए और रख देते हैं तो ड्राई हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने तेल में डाल दिए हैं सारे जितने भी मसाले किए थे वो, और यहाँ पर मैंने डाला है हींग, जिसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, स्मेल भी बहुत अच्छी आती है और गैस भी स्टमक में नहीं बनती है। और यहाँ पर मैंने रेड चिली पाउडर और गरम मसाला डाला है और यहाँ पर मैंने दाल को डाल दिया है और अभी दाल हम लोग कर देंगे मिक्स। तो आप देख ही सकते हैं दाल हमारी कितनी खिली खिली सी बनी है। बस इसमें जो चाहिए इम्पोर्टेंट वही चाहिए कि करेक्ट मेज़रमेंट के हिसाब से हमें पानी डालना है। तो ये देख लीजिए कितनी खिली खिली है और इसको आप खा सकते हैं पराठे के साथ और रोटी के साथ। पर्सनली अगर मैं आपको बताऊं तो मुझे पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर हमारी दाल बन चुकी है। तो मैं मिलूँगी आप सभी के साथ मेरे नेक्स्ट छोटे से ब्लॉग के साथ या कोई भी रेसिपी के साथ। Thank you for watching, bye bye.